इस वीडियो में हम लोग class 7 science का चैप्टर 3 पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है ऊष्मा। तो इस वीडियो में हम लोग A to Z question answer पढ़ेंगे जो इस चैप्टर में दिया हुआ है। तो चलिए बिना समय गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले दिया हुआ है 1 2 3 4 क्वेश्चन दिया हुआ है, उसके बाद मैचिंग और टिक द करेक्ट दिया हुआ है, तो ज़्यादा नहीं है। तो चलिए आपको बताते हैं पीडीएफ से जो आपके लिए स्पेशल तैयार किए हैं। देखिए, पहला है ऊष्मा चालक और ऊष्मारोधी में अंतर स्पष्ट कीजिए। ऊष्मा चालक और ऊष्मारोधी, तो ये तो इजी है। वैसे जि-, जिस वस्तु से है ना ऊष्मा एक जगह से दूसरे जगह, एक सिरे से दूसरे सिरे तक जा सकता है तो उसको बोलेंगे ऊष्मा चालक, नहीं जा सकता तो ऊष्मारोधी। ठीक है, तो इसको समझने के लिए पता है आपके घर में जो कुकर होगा ना, बस उसको देख लीजिएगा। कुकर है तो उसका जो हैंडल है ब्लैक वाला है ना, ब्लैक जो लगा हुआ रहता है रबड़ का, प्लास्टिक का, तो वो, वो गर्म नहीं होता, ठीक है, वो पकड़ने के लिए रहता है, तो ऊष्मारोधी होता है। और जो खाना पकाते हैं तो जिस धातु का रहता है बना हुआ, तो वो ऊष्मा चालक होता है। तो उत्तर लिखेंगे, ऊष्मा चालक अपने से होकर ऊष्मा को एक सिरे से दूसरे सिरे तक जाने देता है। ठीक है, जैसे मान लेते हैं चम्मच है, ठीक है, कोई भी धातु का चम्मच है, अब यहाँ पर इसको गर्म करेंगे ना तो हैंडल भी गर्म हो जाता है, समझे। तो यहाँ से ऊष्मा क्या किया, यहाँ से ऐसे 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 यहाँ पहुँच गया, समझे। तो ये यही बोला जा रहा है यहाँ पर कि एक सिरे से दूसरे सिरे तक जाने देता है ना, तो बस वही है ऊष्मा चालक। जैसे में लोहा, तांबा, जितने सारे धातु ना सब आ जाएगा। ऊष्मारोधी ऊष्मा को एक सिरे से दूसरे सिरे तक अपने से होकर आसानी से नहीं जाने देते हैं, आसानी से नहीं जाने देता है, इसको कहते हैं ऊष्मारोधी। जैसे प्लास्टिक हो गया, लकड़ी हो गया आदि। लकड़ी कैसा, सूखा हुआ लकड़ी, ये सब। तो देखिए, डॉक्टरी थर्मामीटर एवं प्रयोगशाला थर्मामीटर के कार्य एवं बनावट को बताइए। कार्य भी बताना और बनावट भी बताना, यानी कैसे बना हुआ है, क्या रहा है उसमें, किस चीज़ का बना हुआ है, ये सब। तो पहले कार्य पढ़ते हैं। देखिए, डॉक्टरी थर्मामीटर से सिर्फ मानव शरीर का तापमान मापा जाता है कि उसको बुखार लगा हुआ कि नहीं लगा हुआ है ना। तो डॉक्टरी थर्मामीटर से सिर्फ मानव शरीर का तापमा-, तापमान मापा जाता है। ठीक है, अब क्या है, बनावट बताना है, बनावट। देखिए उत्तर लिखेंगे, इसमें एक लंबी बारीक तथा समान व्यास की कांच की नली होती है। समान व्यास मतलब क्या है कि जैसे ऐसे लंबा है, ठीक है, तो यहाँ पर जितना जगह है ना वही है, यहाँ पर भी इतना जगह रहता है, उसको समान व्यास बोलते हैं।
जिसमें एक लंबी बारीक तथा समान व्यास की कांच की नली होती है। इसके एक सिरे पर एक बल्ब रहता है, ठीक है ना, एक बल्ब होता है। बल्ब घुंडी जिसको बोलते हैं, बल्ब मतलब वो जलने वाला बल्ब नहीं रहता है, समझे, घुंडी बोलते हैं। इसमें पारा भरा रहता है जो गर्म होने पर फैल जाता है, ठीक है। गर्म कैसे होता है, हमारे कांख में दबाते हैं या फिर जीभ के नीचे रखते हैं ना जीभ में, तो हमारे शरीर को ऊष्मा को ग्रहण कर लेता है पारा और फैल जाता है, और जहाँ रुकता है तो उतना ही टेम्परेचर होता है हमारा। इसमें 35 डिग्री सेल्सियस और 42 डिग्री सेल्सियस तक ही माप सकते हैं, समझे। तापमान पर 35 डिग्री सेल्सियस से और 42 डिग्री सेल्सियस के है ना तक ही तापमान को माप सकते हैं, ज़्यादा नहीं माप सकते। किससे, डॉक्टरी थर्मामीटर से। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है ना फिगर बना लीजिएगा, फिगर अभी आपको दिखाएंगे किताब से तो बनाना रहेगा। उसके बाद देखिए, प्रयोगशाला थर्मामीटर से प्रयोगशाला में वस्तुओं का तापमान मापा जाता है, ठीक है। प्रयोगशाला में जो भी वस्तु है उसका तापमान मापा जाता है। इसका परिसर 10 डिग्री सेल्सियस से 110 डिग्री सेल्सियस होता है, समझ गए। यानी कि 10 डिग्री सेल्सियस से 110 डिग्री सेल्सियस तक तापमान है ना वस्तु का माप सकते हैं। लेकिन इसका देखिए डॉक्टरी थर्मामीटर से सिर्फ इतना ही माप सकते हैं और सिर्फ मानव शरीर का तापमान माप सकते हैं, उसी के लिए बनाया ही गया है। और प्रयोगशाला थर्मामीटर वस्तु का तापमान मापेंगे। और पारा को रोकने के लिए कोई अवरोध नहीं होता है, समझे, अवरोध नहीं होता है। बाकी बनावट डॉक्टरी थर्मामीटर के समान होती है। अब ये क्या है, ये अवरोध क्या है, समझे, तो ये आपको फिगर से बताना पड़ेगा, तब जाके अच्छे से समझ में आएगा। तो देखिए डॉक्टरी थर्मामीटर में क्या होता है ना, ये जो दिख रहा है ऐसे टेढ़ा जो है ना, यहाँ पर टेढ़ा है ना, इसी को बोलते हैं अवरोध। तो यहाँ पर जो ये घुंडी है इसको बोलते हैं बल्ब। तो इसका फिगर आपको बनाना होगा, समझे। तो ये फिगर बना लीजिएगा डॉक्टरी थर्मामीटर में, ठीक है। और डॉक्टरी थर्मामीटर तो दिया हुआ है नहीं, तो ये बना लीजिएगा डॉक्टरी थर्मामीटर में। तो ये हो गया बल्ब हो गया और ये पारा है, पारा, समझे। तो यहाँ पर ये क्या, ये अवरोध है। अवरोध क्यों बनाया जाता है ना, क्या, ताकि ऐसे जैसे मान लीजिए काक के नीचे दबा लिए तो ये पारा, पारा है ना, फैल के यहाँ पर आ गया, यहाँ पर रुक गया। और जैसे अगर ये नहीं रहेगा ना तो पारा नीचे चला जाएगा, समझे। जैसे हमारे शरीर का टेम्परेचर इतना है, ठीक है, और वो हटा देंगे ना तो ये अब बॉडी से कांख के नीचे से हटा दिए तो ये पारा है ना नीचे आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा, तो तापमान हमारे शरीर का सही से मालूम नहीं पड़ पाएगा, इसीलिए रहता है यहाँ पर ऐसे बना हुआ। और फिर से मापते हैं तो इसको यहाँ पर पकड़ते हैं और फिर झटका देते हैं ना तो पूरा जो पारा है ना फिर से इसमें भर जाता है घुंडी में, समझे। और यही, यही और यही नहीं रहता अवरोध, यही नहीं रहता प्रयोगशाला तापमापी में। तो ये प्रयोगशाला तापमापी, ठीक है, देख सकते हैं। तो ये प्रयोगशाला तापमापी है ना, ये इसका फिगर आप बना लीजिएगा, ठीक है, ये यहाँ ये वाला। और इसको क्या करना है, इसको सुला देना है, नहीं तो ऐसे लंबा बनेगा ना, तो ऐसे बना लीजिएगा, ठीक है।
तो आई होप समझ में आ गया होगा। तो, तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर आपको बनाना है डॉक्टरी थर्मामीटर और इसके जस्ट नीचे है ना यहाँ पर प्रयोगशाला थर्मामीटर बना लीजिएगा। थ्री देखिए, सर्दियों में एक मोटे कपड़े की अपेक्षा उसी मोटाई के कई परतों वाला वस्त्र अधिक गर्मी प्रदान करता है, क्यों? तो क्यों? तो बोले ज-, तो बोले जरा एक मोटा कपड़ा वाला है ना, एक कपड़ा है और पतला पतला है, पतला पतला कपड़ा है। जैसे मान लेते हैं इसका मोटाई आ, कितना मान लें, इसका मोटाई मान लेते हैं कि इसका मोटाई एक कंबल लिए, एक कंबल या मोटा कपड़ा है तो इसका मोटाई मान लेते हैं तीन सेंटीमीटर है, ठीक है। तो इसी तरह क्या पतला पतला एक सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर, ती-, तीन सेंटीमीटर, एक एक सेंटीमीटर पतला ले लिए कंबल या कपड़ा वस्त्र, ठीक है। तो इसको साथ में इस्तेमाल करेंगे तो बीच बीच में के बीच में क्या आ जाता है, हवा आ जाता है। तो यहाँ पर हवा भी काम करता है, यहाँ पर हवा काम नहीं करता है। तो उत्तर लिखेंगे ऐसा इसलिए होता है क्योंकि वस्त्र के कई परतों के बीच वायु होती है। अभी बताएं, जो ऊष्मा का कुचालक है, यह वायु शरीर से ऊष्मा को परिवेश में यानी पर्यावरण में जाने से रोकती है, जिसके कारण हमें उष्णता का अनुभव होता है, गर्मी का अनुभव होता है। और एक कंबल है तो इसमें तो हवा है ही नहीं, और नीचे मान लेते हैं कोई व्यक्ति है, कंबल का एग्जाम्पल लेकर बता रहे हैं, अच्छे से समझ में आएगा। तो इसके बॉडी से शरीर बाहर, बॉडी से या शरीर से ऊष्मा बाहर निकल जाएगा, लेकिन जो पतला पतला रहता है ना उसी मोटाई का, तो बीच में हवा भी आ जाता है। हवा ऊष्मा का कुचालक है, तो हवा भी काम कर रहा है, कंबल भी काम कर रहा है, तो शरीर से ऊष्मा बाहर नहीं निकल पाता है और गर्मी लगता है। आगे देखिए फोर, गर्म जलवायु वाली जगहों पर घरों को उजले रंग से रंगने की सलाह क्यों दी जाती है? गर्म जलवायु वाले जगहों पर घरों को उजले रंग से क्यों रंगा जाता है, ये बोला जा रहा है। उत्तर लिखेंगे, सफेद दीवारें उन पर पड़ने वाले ऊष्मीय विकिरण का बहुत कम भाग अवशोषित करती है, अधिकांश भाग परावर्तित कर देती है। इससे घर बहुत कम गर्म होता है। इसलिए गर्म जलवायु वाली जगहों पर घरों के उजले रंग से रंगने की सलाह दी जाती है। तो आपको पता है, जैसे आप देखेंगे गर्मी में सब उजला उजला कपड़ा पहनता है, उजला उजला, स्पेशली शर्ट लड़कों को देखे होंगे। तो क्यों? क्योंकि जो उजला जो रंग होता है ना, वो क्या करता है, सूरज के जो प्रकाश है ना उसको बहुत कम अवशोषित करता है। बहुत कम अवशोषित करेगा तो बहुत कम गर्म होगा, तो हमारे शरीर को क्या बहुत गर्म, गर, बहुत कम गर्म करेगा तो गर्मी कम महसूस होगा। इसी तरह होता है सफ़ेद दीवार से रंग देंगे, जो दीवार है तो सूरज के प्रकाश को बहुत कम अवशोषित करेगा और घर को ठंडा बनाए रखेगा।
अब आगे देखिए मैचिंग, तो कॉलम क को कॉलम ख से मिलाना है। तो गहरे रंग के कपड़े पसंद करते हैं तो सर्दी में, ठीक है। हल्के रंग के कपड़े पहनने का समय क्या होता है? गर्मियों में, ठीक है। उसके बाद देखिए समुद्र और समीर बहने का समय क्या होता है? तो रात में होता है। और जो बच गया थल समीर चलने का समय क्या होता है? दिन में होता है, ठीक है। समुद्री समीर बहने का समय रात में, तो ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे आगे क्या बोला जरा, सही उत्तर पर सही टिक चिन्ह लगा। एक लीटर जल जिसका तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस हो तथा एक लीटर जल जिसका तापमान चालीस डिग्री सेल्सियस हो को आपस में मिला दें तो पूरे जल का तापमान होगा, तो क्या होगा? तो बोला जा रहा है कि जीरो डिग्री सेल्सियस वाला पानी है और चालीस डिग्री सेल्सियस वाला पानी है, तो मिलाएंगे ना तो चालीस डिग्री सेल्सियस में ज़्यादा ऊर्जा है ना, ज़्यादा उष्मा है, गर्मी है, तो ये किसको देने लगेगा? इसको देने लगेगा। कब? जब तक कि दोनों का तापमान सेम नहीं हो जाता है। तो जाहिर सी बात है तापमान क्या होगा, ये दिएगा ना इसको धीरे धीरे तो बराबर बराबर हो जाएगा। मान लेते हैं कि चालीस है ना तो बीस मान लेते हैं इसको दे दिया, ठीक है, अब बीस अपने रह गया, तो कम से कम क्या यहाँ पर अनुमान लगा सकते हैं हम कि बीस आ गया ना यहाँ पर, तो अनुमान लगा सकते हैं कि ये ग होगा, दस डिग्री सेल्सियस से चालीस डिग्री सेल्सियस के बीच होगा, समझे। जीरो डिग्री सेल्सियस से क्या कम तो नहीं हो सकता और इससे ज़्यादा नहीं हो सकता, तो आंसर ग ही है। आगे देखते हैं, आगे देखिए, बर्फ में लकड़ी का चम्मच डाला जाए तो क्या होगा? बर्फ में अगर लकड़ी का चम्मच डाल देंगे तो लकड़ी हमको पता ही है, आपको भी पता है कि कुचालक होता है, इसे उसमें एक जगह एक सिरे से दूसरे सिरे नहीं जा सकता है, तो ग हो जाएगा आंसर ग, कुचालक होने के कारण कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। फिर यह बीस डिग्री सेल्सियस ताप पर गर्म जल में बीस डिग्री सेल्सियस ताप पर गर्म लोहे की छड़ को डालने से क्या होगा? तो आपको पता है कि उष्मा है ना, मान लेते हैं कि एक वस्तु है और दो वस्तु है, इस वस्तु से इस वस्तु में उष्मा तभी जाएगा ना जब इसका टेम्परेचर ज़्यादा हो और इसका कम हो, तो ज़्यादा से कम की ओर जाता है। तो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, बीस डिग्री सेल्सियस गर्म जल है, बीस डिग्री सेल्सियस गर्म लोहा का छड़ है, तो दोनों का तापमान तो सेम ही है, तो इससे ना इससे जाएगा ना इससे इससे जाएगा, ठीक है, तो कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, तो घ हो जाएगा, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो इस प्रकार से पूरा चैप्टर समाप्त होता है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.